Hi friends, welcome to custom IAS. आज के टॉपिक में हम BOOKLIST FOR UPSC 2021 check करेंगे। ठीक है, जब हम तैयारी चालू करते हैं तब हमारे मन में सबसे पहला सवाल यही आता है कि क्या पढ़े, कौन सी बुक पढ़े, कहाँ से पढ़े। ठीक है, ये कुछ स्टैंडर्ड बुक्स हैं जो ऑलमोस्ट सभी लोग आपको रिकमेंड करते हैं। जो मेरे सीनियर्स हैं उन्होंने मुझे रिकमेंड किया था और मैंने ये सब पढ़ी हुई हैं, काफ़ी अच्छी हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं कि हमारे पास क्या-क्या है। सबसे पहले तो पॉलिटी। ठीक है, पॉलिटी में हम सब जानते हैं कि लक्ष्मीकांत से अच्छा कोई नहीं है। जो यूपीएससी की रिक्वायरमेंट है वो पूरी ये बुक कर देती है। ये मेरे पास फिफ्थ एडिशन है, आप चाहें तो अभी इसका सिक्स्थ एडिशन आ गया है तो उस पर भी आप जा सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा करंट अफेयर्स करना है जो आपको CUSTOM IAS भी प्रोवाइड, प्रोवाइड करने वाला है, और आप दूसरे कोई सोर्स से भी जहाँ पे आपको यूज टू है या आपको इजीली अवेलेबल है वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, मेंस और प्रीलिम्स दोनों के लिए यही बुक आपको बार-बार पढ़नी है। ठीक है, मल्टीपल बुक को एक-एक बार पढ़े, इससे अच्छा एक बुक को मल्टीपल बार पढ़े। ठीक है, इसमें इसके सिवा कोई बुक आपको दूसरा कोई इंसान सजेस्ट करेगा नहीं। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ यही बुक आपको पढ़ना है और ये आपको दोनों में काम आएगी। ठीक है, आगे देखते हैं मॉडर्न हिस्ट्री। ठीक है, मॉडर्न हिस्ट्री में जैसे कि आपको पता ही है कि मोस्टली सभी लोग स्पेक्ट्रम बाय राजीव अहीर ये बुक रिकमेंड करते हैं। मैंने ये पढ़ी है। अभी एक और ये बुक है, ये नई बुक है, सोनाली बंसल और स्नेहिल त्रिपाठी ने इस बुक को बनाया है और इसको खास करके रिव्यू किया है और इसमें कंट्रीब्यूट किया है हमारे अवध ओझा सर ने, जो कि बहुत ही पॉपुलर, आप उनको जानते ही होंगे, मॉडर्न हिस्ट्री में उस्ताद हैं। तो ये दोनों बुक ही अच्छी है। मॉडर्न इंडिया तो आपको पता ही है बाय स्पेक्ट्रम, ये इसमें नो डाउट बहुत अच्छी है, लेकिन पर्सनली मैंने इस साल ये वाली बुक पढ़ी है, तो आप दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। इस वाली बुक में बंसल त्रिपाठी में थोड़ा डिटेल में दिया हुआ है और क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट है, स्पेशल कैप्सूल है प्रीलिम्स के लिए, एमसीक्यू भी दिए हैं प्रैक्टिस के लिए, और इसको पढ़ने में मज़ा आता है। तो आप दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। ठीक है, अभी देखिए हिस्ट्री में मॉडर्न तो हो गया, अब उसके बाद आ गया हमारा एंशियंट और मिडिवल। ठीक है, अब इसमें ये दो बुक है बहुत ही बेस्ट है, बेस्ट बुक है। ये ओल्ड एनसीईआरटी के ऊपर है, आर एस शर्मा की है, और ये वाली एक बुक है, ये भी आप आराम से देख सकते हैं। दोनों ही बुक बहुत ही बहुत ही अच्छी है। ये सतीश चंद्रा सर की है, दोनों ओल्ड एनसीईआरटी के ऊपर है। अब ये वाली जो बुक है ये मैंने अभी रिसेंटली मंगाई है और इसको मैंने पढ़ा भी है, काफ़ी अच्छी है। इसका एडवांटेज क्या है कि इसको पर्टिकुलरली यूपीएससी के स्टूडेंट के लिए और यूपीएससी सिविल सर्विस की जो भी तैयारी करते हैं उन स्टूडेंट के लिए ही बनाया गया है, ठीक है। तो इसकी जो थोड़ा अप्रोच है और इसकी जो राइटिंग स्टाइल है ऑथर की, वो मतलब बिल्कुल ही यूपीएससी के रिलेवेंट है कि आपको क्वेश्चन कौन से कौन से यूपीएससी में आ सकते हैं, उस तरह से टॉपिक्स को कवर किया गया है। उसके अलावा प्रीलिम्स के लिए भी स्पेशल इसमें बॉक्सेस दिए हैं, स्पेशल कैप्सूल दिए हैं, थोड़े एमसीक्यूज भी दिए हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको लिंक करना आसान हो जाएगा, दोनों में फ़र्क कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये भी एनसीईआरटी के ऊपर से ही बनाया है बुक, ठीक है। तो और ऐसे ये दोनों स्टैंडर्ड बुक है और ये एक इसको हम ऐसा सप्लीमेंट यूज़ कर सकते हैं चाहे तो, ठीक है। मैंने ये वाली दोनों बुक भी पढ़ी है, काफ़ी अच्छी है, और ये वाली भी पढ़ी है। अगर ये दोनों हम पहले पढ़ चुके हैं तो ये अब आप इन दोनों बुक को सप्लीमेंट करती है, ठीक है। वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए, वर्ल्ड हिस्ट्री प्रीलिम्स में तो होता नहीं है, मेंस में आता है। कई सारी अलग अलग बुक है, मैंने ये वाली बुक मंगाई है, आप ये वाली भी ले सकते हैं या किसी कोचिंग के नोट्स भी ले सकते हैं, ठीक है। हम भी ट्राई करेंगे आपको कुछ ना कुछ वर्ल्ड हिस्ट्री में जो इम्पोर्टेंट लेक्चर्स हैं, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं, वो आपको प्रोवाइड करने का कोशिश करेंगे। ये मैग्रो पब्लिकेशन की है, कृष्णा रेड्डी, 300 या 350 या 60 पेज है इसमें। इसको आप अगर आराम से पढ़े तो चार दिन में, तीन दिन में कवर कर सकते हैं, ठीक है। देखिए इकोनॉमी, इकोनॉमी में ये दोनों फेवरेट बुक है, किसी से भी आप पूछोगे इसी का ही नाम लेंगे। अगर आपका बेस बिल्कुल ही कमज़ोर है तो पहले आप ये वाली पढ़ लीजिए संजीव वर्मा सर की, ठीक है। ये मेरे पास ओल्ड वर्जन है इसलिए इतनी पतली, अब जो नई वर्जन है इसका वो भी काफ़ी मोटा कर दिया है, वो भी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अब रमेश सिंह के लेवल की ही बना दी है। और रमेश सिंह है ये भी अच्छी है, ये भी बेसिक बुक ही है, अगर आपको कुछ भी नहीं आता है तो अभी आप इसमें से पढ़ सकते हो। लेकिन इसमें क्या फ़ायदा है, इसमें इकोनॉमी के ऑलमोस्ट सारे के सारे कंसेप्ट कवर हो जाएंगे आपके, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा हर कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और इसको आप मेंस के लिए भी इसके ऊपर रिलाई कर सकते हो। तो पर्सनली मैं तो यही कहूँगा कि अगर आपने अभी नहीं पढ़ा है तो आप इस बुक के साथ जाइए, और अगर ये वाली पढ़ लिए तो अभी इसके ऊपर ही आप टिके रहें और अच्छे से लर्न करें, और जो मिस आउट होता है वो इसमें से सप्लीमेंट कर लें।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। जियोग्राफी, तो जियोग्राफी में देखिए सबसे इम्पोर्टेंट पहले तो है eight nine ten eleven twelfth की जो एनसीईआरटी है वो बहुत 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 ज़रूरी है। ठीक है, Indian geography, Indian physical geography वो सब आपको उसमें से ही मिलेगा, तो वो बहुत ज़रूरी है, वो करना ही है। इसमें कोई दूसरी और स्टैंडर्ड बुक नहीं है। कुछ लोग माजिद हुसैन को प्रिफर करते हैं, लेकिन वो इतनी बल्कि है कि जो उसका कॉस्ट बेनिफिट रेशियो है वो मुझे तो ठीक नहीं लगता है। ठीक है, अगर आपका जियोग्राफी ऑप्शनल है तो आप उसमें जा सकते हैं, बाकी तो फिर ये जीसी लियोंग सब रिकमेंड करते हैं, ये सही है, इसको आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, उसके बाद एटलास ये दो है, एक ऑक्सफर्ड, ऑक्सफर्ड है ये वाली और ये ब्लैक स्वान है, तो दोनों में से कोई भी एक ही रिक्वायर है। ठीक है, दोनों में से और आइदर दिस और दिस, इन दोनों में से आपको कोई भी एक ही लेना है। ठीक है, इसके बाद एनवायरनमेंट में आ जाते हैं। आप सभी ने अब सुन लिया होगा पिछले दो तीन सालों से कि शंकर आईएएस में से कुछ नहीं आता, कुछ नहीं आता, समझ रहे हैं आप मेरी बात। लेकिन फिर भी आपको जो मतलब स्टैंडर्ड बुक्स है उससे हम दूर नहीं रह सकते हैं। ठीक है, आप इसको अच्छे से पढ़िए एक बार, तीन चार दिन में पढ़ सकते हैं आपको, तो आपको एक बेसिक आइडिया आ जाएगा कि एनवायरनमेंट में है क्या, क्या थोड़ा बहुत सिलेबस है। ठीक है, उसके अलावा करंट अफेयर्स पे पूरी पकड़ रखिए। Current affairs the best source for this environment. ठीक है, यूपीएससी ने भी लिखा है कि once does not required any specialization on this subject. ठीक है, करंट पे आप रखिए, जो भी हमारी मतलब एनवायरमेंटल मीटिंग्स होती है, फ्लोरा फोना है, क्लाइमेट चेंज है, पॉल्यूशन है, जैसे दिल्ली का एयर पॉल्यूशन हो गया है ना, तो ऐसे अलग-अलग जो भी टॉपिक्स हॉट टॉपिक है उनके ऊपर थोड़ा अपनी पकड़ मजबूत रखिए और करंट अफेयर्स आप करते रहिए, तो ये आपका तो हो जाएगा। और इसमें से काफ़ी डायनेमिक क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, आर्ट एंड कल्चर में फिर से इसका भी अपने यूपीएससी का ट्रेंड देख लिया होगा पिछले दो चार सालों से, ना ही बुक में से कुछ आ रहा है, एक दो सवाल बनते हैं, कभी नहीं भी बनते। इस साल तो एक भी सवाल नहीं बना है इस बुक में से। ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं हम इसको पढ़ना छोड़ दे, हो सकता है अगले साल यूपीएससी इसमें से ही ज़्यादा पूछे। ठीक है, ये एक स्टैंडर्ड बुक है और यूपीएससी का जो मेंस का सिलेबस है उसके ऑलमोस्ट सारे टॉपिक को फुलफिल करती है, तो हमें ये तो अच्छे से पढ़ना ही है। इसके अलावा जो इलेवेंथ की एनसीईआरटी है, ठीक है, वो बहुत ज़रूरी है, उसको अच्छे से पढ़ना है, करंट अफेयर्स अच्छे से करना है। ठीक है, इन तीन चीज़ों को हम करेंगे तो हमारा आर्ट एंड कल्चर हो जाएगा। Science and tech, in science and tech you don't have to read any book. ठीक है, for science there is no particular book. कोई अगर आपको बोलता भी है ये पढ़ लो वो पढ़ लो, तो समझ जाओ कि वो आपको उल्लू बना रहा है, साफ शब्दों में कहूँगा मैं तो। इसके लिए कोई बुक नहीं है, इसको आप आराम से करंट अफेयर्स पढ़िए और जो हॉट टॉपिक है इसके, जैसे कि स्पेस हो गया, बायोटेक्नोलॉजी हो गया, नैनो टेक्नोलॉजी हो गया, ठीक है, फिर हमारा डिफेंस हो गया, अभी वैक्सीन के ऊपर काफ़ी वो चल रहा है तो वैक्सीन वगैरह हो गया, अलग-अलग जैसे ये डिसीज हो गए, है ना। तो इन सब टॉपिक को अच्छे से पढ़े। अभी artificial intelligence, machine learning, digital India, तो ऐसे टॉपिक, फाइव जी, ऐसे सब टॉपिक को डिटेल में पढ़े, उनके बारे में सब कुछ पढ़ने की कोशिश करें और इसमें नोट्स बहुत बनाएं। इसके अंदर आपका नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, जिससे आप आराम से एक बार में इसको रिवाइज कर सकें, ठीक है। लास्ट में आता है हमारा करंट अफेयर्स। अभी आपने मोस्टली बहुत सारे लोगों से सुना होगा कि 45 मिनट में न्यूज़पेपर कवर कर दो, 60 मिनट में कवर कर दो, 30 मिनट में कवर कर दो। कई तो लोगों ने अपनी दुकानें ही खोल दी है, है ना। यूट्यूब पे आपने देखा होगा 30 मिनट में न्यूज़पेपर एनालिसिस, 20 मिनट में न्यूज़पेपर एनालिसिस, 35 मिनट में न्यूज़पेपर एनालिसिस। भैया अगर 30 मिनट पढ़ने से होता ना तो हर कोई कर लेता, ठीक है। सबसे बड़ा आपका सबसे मेन और इम्पोर्टेंट सोर्स न्यूज़पेपर है, चाहे आप द हिंदू पढ़े, चाहे आप इंडियन एक्सप्रेस पढ़े, फर्क नहीं पड़ता है, दोनों में से कोई भी पढ़े, लेकिन आप खुद से पढ़े, सिलेबस याद कर ले, रोज उसमें से 20 से 22 इंपॉर्टेंट टॉपिक निकाले, आपसे सिलेबस से जो भी रिलेट करते हैं जितने भी टॉपिक, सारे टॉपिक को एटलीस्ट एक बार पढ़े, जो आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगे उनके नोट्स बनाए, कुछ उनमें से वन लाइनर्स बनाए। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो इस तरीके से इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। मैं तो कहूँगा आप न्यूज़पेपर को आराम से धीरे-धीरे 2 घंटे में पढ़िए, ताकि आप धीरे समझ सोच के पढ़ेंगे तो आप रिटेन भी ज़्यादा करेंगे और आपको ज़्यादा दिनों तक वो याद भी रहेगा। हम जितना फास्ट पढ़ते हैं उतना जल्दी भूल जाते हैं, और जितना स्लोली पढ़ते हैं, ध्यान दे के पढ़ते हैं, उतना ज़्यादा हमको याद रहता है, ठीक है। एथिक्स हो गया, एथिक्स के लिए ऐसे पर्टिकुलर कोई बुक है नहीं, आप सेकंड ए आर सी की रिपोर्ट पढ़ सकते हैं। और ये मैंने एक बुक मंगाई है, ये एम कार्तिकेयन की है, काफ़ी अच्छी है। इसमें लगभग 25-50 केस स्टडीज़ है और ऑलमोस्ट एथिक्स से जो यूपीएससी का सिलेबस है उससे रिलेटेड सारे चैप्टर्स है इसमें। इसमें लगभग 350 पेज या 360 पेज है। ये मैंने फर्स्ट टाइम पढ़ी थी तो मुझे लगभग इसमें 4 दिन जैसे लगे थे पूरा कंप्लीट करने में। और इसमें कुछ है नहीं, अगर आपका थोड़ा इंग्लिश सही है तो आपको मतलब थोड़ी देर में लग जाएगा। हाँ, और अगर आप एथिक्स वाले बंदे हो तो, तो फिर आप समझ लो आपको तुरंत ही याद हो जाएगा, केस स्टडी भी आपका हो जाएगा, ठीक है। केस स्टडी आपको कैसे करना है कि आप अपने आप को ऐसा ऑफिसर इमेजिन करिए और ऐसा ईमानदार ऑफिसर इमेजिन करिए कि भाई एक ईमानदार ऑफिसर ऐसी सिचुएशन में होगा तो वो क्या करेगा, सही है। तो आपका ये हो जाएगा, एथिक्स हो गया, ठीक है। बस इतने ही सब्जेक्ट है मेंस जो आपको करने हैं, प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए, और लगभग यही स्टैंडर्ड बुक लिस्ट है और यही बुक लिस्ट रहेगी, ठीक है। Thank you so much. अगर आपको इस इन्फॉर्मेशन से कुछ फ़ायदा होता है तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। और अगर आपको कोई डाउट है या कुछ भी जानना है तो आप कमेंट कर सकते हैं। हम आपका जो भी प्रॉब्लम होगा, जो इशू होगा, उसका सॉल्यूशन करने का हम और हमारी टीम पूरी कोशिश करेगी।
ठीक है, और आपको दूसरे किसी भी सब्जेक्ट्स पे अगर वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट करके बता दें, तो हम उसके ऊपर भी बना देंगे। अब इसके बाद में आप अगर बोलेंगे तो जो हमारा मतलब अलग-अलग टॉपिक्स का जो सीरीज स्टार्ट करना है हमको सब्जेक्ट का, वो हम स्टार्ट करेंगे। जैसे पॉलिटी हो गया है ना, मॉडर्न इंडिया हो गया, इकोनॉमी हो गया। धीरे धीरे हम आपके लिए बहुत सारे प्रोग्राम लाएंगे जो आपकी preparation को आगे बढ़ाने में बहुत ही हेल्पफुल रहेगा और आपको बहुत ही आसानी से हेल्प करेगा, आपकी preparation को ईजी कर देंगे हम। ठीक है, पूरा personalising your preparation is our sole motto. ठीक है, okay, thank you so much, good night.